Hey hello everybody, welcome back with a new video. आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं iq option की the best strategy of 2020। जी हाँ, बेस्ट क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि फिलहाल के टाइम पे बहुत अच्छी वर्क कर रही है। और जैसा कि आपको पता है, अगर आप मुझे फॉलो करते हैं या आप किसी को भी फॉलो करते हैं ना, तो यार आपको एक चीज़ पता होनी चाहिए कि स्ट्रैटेजीज जो होती है ना वो परमानेंट नहीं होती है, वो टाइम के साथ साथ चेंज होती रहती है, मतलब ट्रेंड्स के साथ साथ चेंज होती रहती है, मार्केटिंग न्यूज़ इंपैक्ट के साथ चेंज होती है। तो हमें क्या करना पड़ता है ना, हमारी स्ट्रैटेजीज को अपग्रेड करना पड़ता है टाइम टू टाइम। और आज की वीडियो के लिए मैंने iq option का प्लेटफॉर्म क्यों चूज़ किया, क्योंकि ये जो स्ट्रैटेजी है काफ़ी हद तक अच्छी वर्क कर रही है iq option के साथ। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको काफ़ी पसंद आएगी और स्ट्रैटेजी आप ज़रूर अपने लैपटॉप में या फिर अपने मोबाइल में, जहाँ भी आप iq option use करते हैं, ज़रूर यूज़ करके देखेंगे। गाइज, अगर स्ट्रैटेजी आपको पसंद आती है, आप प्रॉफिट कमा लेते हो स्ट्रैटेजी को यूज़ करके, तो यार make sure like comment and share जरूर करना वीडियो को। और चैनल पे फर्स्ट टाइम हो तो forex and fix time trading की इन्फॉर्मेशन चाहते हो तो अपडेटेड इन्फॉर्मेशन इसी एक चैनल पे आपको मिलने वाली है। सबसे पहले मेक श्योर सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलना। गाइज, वीडियो स्टार्ट करने से पहले बात कर लेते हैं इस वीडियो के स्पॉन्सर की, Pokersaint। ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पे आप ऑनलाइन गेमिंग करके काफी सारा पैसा कमा सकते हो, पोकर खेल सकते हो और भी कुछ गेम्स हैं जो आप यहाँ पे खेल सकते हो। सबसे अच्छी बात है आईओएस और एंड्रॉइड में आपको अवेलेबल है, तो ज़रूरी नहीं है कि अगर आपके पास पीसी या लैपटॉप ना हो तो आप इसे नहीं यूज़ कर सकते, आप इसे यूज़ कर सकते हो। सबसे अच्छी बात है यहाँ पे उनकी वेबसाइट पे आपको एक नंबर मिल जाता है जो कि कॉल support के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहता है। यहाँ पे काफ़ी सारे फ्री टूर्नामेंट्स हैं जिसमें आप बिना पैसा इन्वेस्ट किए भी पैसा कमा सकते हो। यहाँ पे आपको 2000 यूजर्स, एक्टिव यूजर्स का एक्सपीरियंस मिलता है। चलिए मैं आपको लॉगिन करके दिखा देता हूँ। सो गाइज, आप देखेंगे मैंने लॉगिन कर दिया है, कुछ इस तरीके का इंटरफेस आता है। तो भैया इंटरफेस ना ज़्यादा इंप्रेसिव नहीं है, लेकिन नीट एंड क्लीन मैं बोलूंगा, मतलब सिंपल सा इंटरफेस है। गाइज यहाँ पे आप कुछ ऑप्शंस देखेंगे, पोकर, OFC, 5 कार्ड्स, ऐसे कुछ गेम्स आप यहाँ पे खेल सकते हो। बाय चिप्स के ऑप्शन पे क्लिक करके अगर आप यहाँ पे पैसे इन्वेस्ट करके खेलना चाहते हो तो वो भी कर सकते हो। यार अगर आप ज़्यादा मेहनत नहीं करना चाहते तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। अदरवाइज आप करना चाहो तो वेब वर्जन पे भी जाके कर सकते हो। गाइज सबसे पहले जब आप लॉगिन होते हो अपने iq option में, बिल्कुल फ्रेश अकाउंट होता है आपका, तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने आता है, बिल्कुल सेम इस तरीके का इंटरफेस आता है आपके सामने। तो आपको करना क्या होता है, सबसे पहले आपको चार्ट टाइप पे क्लिक करना है, कैंडल्स को सेलेक्ट करना है। कैंडल्स को सेलेक्ट करने के बाद आपको जो टाइम फ्रेम है उस पर क्लिक करना है और उस पर 2 मिनट सेलेक्ट कर लेना है, 2 मिनट्स, ठीक है। 2 मिनट आपने सेलेक्ट कर लिया, उसके बाद कुछ इस तरीके का ग्राफ आपके सामने आ जाता है जहां पे आप कैंडल्स देखेंगे। कैंडल्स रेड बनती है, ग्रीन बनती है। रेड मीन्स अगर आपका जो टाइम इंटरवल है वो डाउनवर्ड डायरेक्शन में क्लोज होता है कैंडल के ओपनिंग टाइम के बाद से, तो वो रेड कैंडल बनेगी, और अपवर्ड में क्लोज होता है तो वो बनेगी ग्रीन कैंडल, ठीक है। इनको बॉडीज भी बोलते हैं। चलिए वो चीज़ अलग हो गई अभी। आ, अब जो है अब मैं बात कर लेता हूँ किस तरीके से हम यहाँ पे स्ट्रेटजी अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखेंगे सबसे नीचे नीचे इंडिकेटर का ऑप्शन मिलेगा, तो मूविंग एवरेज पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे एक और मूविंग एवरेज पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे सबसे पहला जो टाइम पीरियड है वो आपको सिक्स रखना है और याद रखना है टाइप जो है वो आपको एस एम ए पे रखना है, ना तो आपको ई एम ए क्लिक करना है ना डब्ल्यू एम ए क्लिक करना है, एस एम ए ही टाइप जो है वो रखना है आपको। कलर आप अपनी मर्जी के हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हैं, बट मेरा जो पैटर्न है मैं वही सेलेक्ट करता हूँ हर बारी। तो यहाँ पर मैंने जो है एक ट्रेंड लाइन अप्लाई कर दिया है, आप देख पा रहे हैं ग्राफ के ऊपर एक ट्रेंड लाइन आ चुका है। दोबारा मैं यही चीज़ करूँगा, मूविंग एवरेज पे मैंने क्लिक किया, मूविंग एवरेज पे क्लिक करने के बाद दूसरा जो टाइम पीरियड मैं रखने वाला हूँ वो रखने वाला हूँ फोर्टीन का, ठीक है, और ऐसे में ही रखने वाला हूँ और कलर जो है वो मैं करूँगा येलो, ठीक है, और अब मैं यहाँ पे करने वाला हूँ अप्लाई। तो यहाँ पे देखेंगे सेकंड लाइन भी आपके सामने आ चुकी है। यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह है कि यहाँ पे आपको कैंडल्स का एक्सपायरी टाइम रखना है टू मिनट्स का, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, और जब आप ट्रेड लेंगे तो उसका भी एक्सपायरी टाइम आपको दो मिनट का ही रखना है, यानी कि हम जो ट्रेड लेने वाले हैं ना वो एक कैंडल के बेसिस पे लेने वाले हैं, मतलब जो एक कैंडल बनेगी दो मिनट की, हम वो प्रेडिक्ट करेंगे कि उसकी डायरेक्शन क्या होने वाली है। तो इंटरेस्टिंग होगी वीडियो आपके लिए। अब जाते हैं फिर से इंडिकेटर वाले सेक्शन पे। यहाँ पे फिर से मैंने मूविंग एवरेज पे क्लिक किया और अब जो है फोर्टीन की जगह मैं करने वाला हूँ ट्वेंटी वन, और कलर जो है वो आप बाय डिफ़ॉल्ट रख सकते हो या रेड रख सकते हो, मतलब यूजुअली रेड मैं पसंद करता हूँ रखना, जो तीसरी ट्रेंड लाइन है। ओके, तो अब कुछ इस तरीके का ग्राफ आपके सामने आ जाता है जहाँ पे ऑलमोस्ट हमने सारी सेटिंग कर ली है, लेकिन ये अभी एंड नहीं हुआ है। हमें चाहिए एक प्री कॉन्फर्मेशन। प्री कॉन्फर्मेशन के लिए मैं फिर से इंडिकेटर पे सेलेक्ट करूंगा, पॉपुलर पे जाऊंगा, नीचे एम ए सी डी की जो स्ट्रेटजी है उसमें बाय डिफ़ॉल्ट सारी सेटिंग्स रख दूंगा, कुछ भी चेंज नहीं करूंगा, एंड मैंने अप्लाई के बटन पर क्लिक कर दिया है। अब मैं इसको थोड़ा सा जूम आउट करूँगा ताकि आपको चीज़ें अच्छे से समझ आए, ठीक है। अब मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आप यहाँ से कॉन्फर्मेशन ले सकते हो। पूरी वीडियो अच्छे से समझ आएंगे आपको, बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। लेकिन एक और रिक्वेस्ट है आप लोगों से, अगर आपने टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया ना अभी तक, तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पे आप काफ़ी सारी अपडेटेड इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं, तो आप टेलीग्राम को अभी ज्वाइन कर लीजिए। अब यहाँ पे देखेंगे कॉन्फर्मेशन आपको कैसे मिलेगी। यहाँ पे आप तीन ट्रेंड लाइन देख पा रहे हैं, तो हमारा जो सबसे इंपॉर्टेंट ट्रेंड लाइन है वो है ब्लू कलर का जो ट्रेंड लाइन है वो। अब कॉन्फर्मेशन यहाँ पे हमको दो तरीके से लेनी है। एक तो हमें कॉन्फर्मेशन चाहिए ट्रेंड लाइन से, जो कि हमने एस एम ए का जो सेलेक्ट किया हुआ है। दूसरी हमें जो कॉन्फर्मेशन चाहिए वो चाहिए एम ए सी डी से, जिसको हम बोलेंगे प्री कॉन्फर्मेशन। थोड़ा सा दिमाग लगाने की कोशिश करनी है यहाँ पे आपको। तो सबसे पहले हम कॉन्फर्मेशन की बात करते हैं।
कॉन्फर्मेशन हमें कैसे मिलेगी? देखो, जैसे ही ब्लू कलर की जो ट्रेंड लाइन है वो डाउनवर्ड डायरेक्शन में क्रॉस करेगी येलो और रेड कलर की ट्रेंड लाइन को, याद रखना है ब्लू कलर की जो ट्रेंड लाइन है जैसे ही वो क्रॉस करेगी येलो एंड रेड कलर की ट्रेंड लाइन को, जिस भी पॉइंट पे देखेंगे इस पॉइंट पे उसने क्रॉस किया है, इस पर्टिकुलर पॉइंट पे जैसे ही वो क्रॉस करेगी हमें दो मिनट की डाउनवर्ड डायरेक्शन में ट्रेड जो है वो प्लेस कर लेनी है। और इसकी प्री कॉन्फर्मेशन हमें कैसे मिलेगी वो बताता हूं आपको। देखिए यहाँ पे नीचे देखेंगे आप एमएससीडी में तो यहाँ पे दो आपको लाइन दिख पा रही है, आपको एक दिख रही होगी ब्लू कलर की लाइन और एक दिख रही होगी रेडिश कलर की लाइन, थोड़ा रेड है थोड़ा ऑरेंज सा कलर है। अब यहाँ पे से आप देखेंगे ओवरलैप की सिचुएशन चालू है और जैसे ही यहाँ से डाउनवर्ड गई है, मतलब सिंपल सी बात है, अगर आपकी ब्लू कलर की लाइन रेड कलर की लाइन को डाउनवर्ड डायरेक्शन में क्रॉस करती है, मतलब यहाँ पे देखो यहाँ पे क्रॉस कर दी थी, यहाँ पे आपकी ब्लू कलर की ट्रेंड लाइन ने डाउनवर्ड डायरेक्शन में क्रॉस कर दिया था, फिर ओवरलैप की सिचुएशन आई और यहाँ से एकदम से बम्प ले लिया नीचे की तरफ, तो इसका मतलब है यहाँ पे क्रॉस किया था, इसका मतलब हमें ये सिचुएशन इन फ्यूचर मिलने वाली है। तो इसका मतलब हमारे पास हो गया एक प्री कॉन्फर्मेशन। अगर ये डाउनवर्ड डायरेक्शन में क्रॉस करता है तो इसका मतलब आगे चल के एक दो मिनट या तीन मिनट चार मिनट के बाद आपको एक ऐसा स्ट्रॉन्ग सिग्नल मिलने वाला है। समझ गए आप? चलिए थोड़ा सा और आगे मैं चल के दिखा देता हूँ आपको किस तरीके से चीज़ें काम करती है। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि जैसे ही ब्लू कलर की ट्रेंड लाइन ने रेड कलर की ट्रेंड लाइन को अपवर्ड डायरेक्शन में क्रॉस किया था, यहाँ पे अपवर्ड, यहाँ पे क्रॉस किया था इस पर्टिकुलर पॉइंट पे, इस पर्टिकुलर पॉइंट पे यहाँ पे, बट हमें जो कॉन्फर्मेशन मिली है वो मिली यहाँ पे। मतलब देखिए अभी मैंने आपको डाउनवर्ड ट्रेंड सिग्नल के लिए बता दिया कि डाउनवर्ड कैसे आप सिग्नल ले सकते हो, अब मैं अपवर्ड सिग्नल के लिए बताता हूँ, फिर प्री कॉन्फर्मेशन की हम बात करेंगे। जैसे ही ब्लू कलर की ट्रेंड लाइन येलो कलर की और रेड कलर की ट्रेंड लाइन को अपवर्ड डायरेक्शन में क्रॉस करती है, तो उस सिचुएशन में हमें जो ट्रेड लेनी है वो लेनी है अपवर्ड डायरेक्शन में दो मिनट के लिए। पहली बात मैं कंफर्मेशन के साथ बता देता हूँ, हंड्रेड परसेंट गारंटी यहाँ पे नहीं है कि आपको किस तरीके के रिजल्ट्स मिलेंगे, लेकिन अगर आप तुक्के से ट्रेड लेते हो उससे काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स आपको यहाँ से ज़रूर मिलेंगे, इतनी मेरी गारंटी है। अब यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे लाइन को क्रॉस किया था ब्लू कलर की लाइन ने आ, रेड कलर की लाइन को अपवर्ड डायरेक्शन में, और सेम यहाँ पे देखेंगे आप तो यहाँ पे हमें एक सिग्नल मिल भी चुका था। तो इसका मतलब सिंपल सी बात ये है कि यहाँ से आपको पहले देखना है, जैसे ही आपको ये क्रॉस मिल जाता है इसका मतलब आप अलर्ट हो जाओ कि आगे चल के आपको यानी तीन चार कैंडल बाद आपको एक अच्छा सिग्नल मिलने वाला है। और इसके दौरान बीच में अगर आप देखेंगे तो बीच में आपको कोई भी सिग्नल अच्छा नहीं मिलेगा। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रख के चलनी है, मतलब अच्छा सिग्नल चाहिए ना आपको तो उसके लिए आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा गाइस, ठीक है। तो अब मैं यहाँ पे देखता हूँ, देखेंगे अब यहाँ पे, यहाँ की बात और आते हैं। देखिए यहाँ पे यहाँ पे हमें एक सिग्नल मिलता है, कौन से टाइम फ्रेम है ये, यहाँ पे हमें मिलता है इस पर्टिकुलर पॉइंट पे। लेकिन इससे पहले ही ब्लू कलर की जो ट्रेंड लाइन है उन्होंने हमें पहले ही बता दिया कि अपवर्ड डायरेक्शन का सिग्नल आपको मिलने वाला है, और जैसे ही आप प्लेस करोगे अपवर्ड डायरेक्शन में ट्रेड, आप पक्का विन करोगे गाइस। देखिए आप पक्का विन करने वाले हो। मतलब यहाँ पे ना कुछ सिचुएशन ऐसी ज़रूर आएंगी, मैं ये नहीं कह रहा कि आप हर बार विन ही करोगे, लेकिन मेजॉरिटी में आप सिचुएशन में आप विन करोगे, मेजॉरिटी सिचुएशन में, मतलब ज़्यादातर केसेस में। अब दोनों सिग्नल का जो मैंने तरीका आपको बता दिया, अब मैं आपको बताऊंगा, देखेंगे येलो कलर की जो लाइन है और ब्लू कलर, ये रेड कलर की लाइन है। अब आपको ज़्यादा कंफर्मेशन चाहिए तो वो आपको कैसे मिलेगी, मैं थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ फिर आपको दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पे, यहाँ पे रेड रेड कलर की लाइन और येलो कलर की लाइन को ब्लू कलर की लाइन ने अपवर्ड डायरेक्शन में क्रॉस किया है, ऑफकोर्स किया है। तो यहाँ पे हमने अपवर्ड डायरेक्शन के लिए एक सिग्नल प्लेस कर दिया, ठीक है, दो मिनट के लिए, और प्रोबेबली हम विन करेंगे, प्रोबेबली नहीं भी करते तो नेक्स्ट सिचुएशन में कर जाएंगे। अब ये जो सिग्नल है हम इसको बोल सकते हैं द परफेक्ट सिग्नल, लेकिन अगर ये दो लाइनें हैं, ऑरेंज यानी कि हम रेड वाली लाइन को पकड़ते हैं और येलो कलर की लाइन, ये दोनों लाइनों में से एक भी लाइन बीच में रह जाती है, जैसे कि यहाँ पे मैं इसको एग्जाम्पल लेके चलता हूँ। अब यहाँ पे देखेंगे ब्लू कलर की लाइन ने येलो कलर की लाइन को क्रॉस किया, लेकिन रेड कलर की लाइन को क्रॉस नहीं किया, तो हमें डाउनवर्ड डायरेक्शन में ट्रेड नहीं प्लेस करनी है। अगर ये दोनों लाइंस को क्रॉस करेगी तो ही हमें एक ट्रेड प्लेस करनी है डाउनवर्ड डायरेक्शन में। आई होप आप समझ गए होंगे जो मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। इसीलिए ये जो दो ट्रेंड लाइन है जिनका टाइम पीरियड मैंने सेट किया हुआ है, यहाँ पे 14 और 21 जो टाइम पीरियड है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक को क्रॉस किया और आपने अपवर्ड डायरेक्शन में ट्रेड ले लिया, तो आपको ज़रूर आपको रिजल्ट्स मिलेंगे, लेकिन ज़्यादा कॉन्फर्मेशन नहीं मिलेगी और ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स नहीं मिलेंगे। तो यार उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी आप लोगों को, और ये जो ट्रिक है, ये जो स्ट्रैटेजी है, ये आप ज़रूर अप्लाई करके देखोगे। हमेशा से कहता हूँ ज़्यादा इन्वेस्टमेंट मत करो, इन्वेस्टमेंट छोटी रखो और अपना एक परसेंट टारगेट रखो अपनी टोटल इन्वेस्टमेंट का पर डे, प्रॉफिट परसेंटेज की बात कर रहा हूँ। मार्टिकल को फॉलो तब करो जब आप उसको कर सकते हो फॉलो, मतलब इतना आपके पास पैसा हो आपके अकाउंट में तभी मार्टिकल को फॉलो करो, अदरवाइज मार्टिकल को फॉलो करने का कोई भी फ़ायदा नहीं है, आप अपने अकाउंट को ब्लो कर दोगे पूरा। और एक और चीज़ बताना चाहूँगा, पेशेंस रखो, थोड़ा थोड़ा ट्रेड लो, अपने अकाउंट के हिसाब से ट्रेड लो। छोटा अकाउंट है तो कम ट्रेड लो, बड़ी अकाउंट है तो ज़्यादा ट्रेड ले लो, कोई दिक्कत नहीं है। कभी भी एक साथ अपना पूरा अकाउंट का पैसा इन्वेस्ट मत करो। हमेशा से प्रोबेबिलिटी विनिंग और लूजिंग की साथ साथ रहती है, 50% लूजिंग 50% विनिंग। तो ये जो प्रोबेबिलिटी है ये हमेशा अपने दिमाग में रखो। पूरा पैसा लगाओगे तो क्या गारंटी क्या आप वो जीतोगे, हो सकता है जीत भी जाओ, हो सकता है हार भी जाओ। और एक और चीज़, फ्रॉड्स बहुत हो रहे हैं, किसी को भी कोई पैसे मत दो। अगर आपसे कोई पैसे मांगता है, कोई कोर्स सेल करता है या कुछ भी किसी भी तरीके से अगर आपसे कोई पैसे मांगता है तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ वो सब कुछ फ्रॉड है।
कोई भी चीज़ों में आपको पैसे देने की ज़रूरत नहीं है, हर एक चीज़ आप, आपको अवेलेबल हो जाती है फ्री में, तो फ्री में ही जाओ। पैसे दे के कोई चीज़ ट्रेडिंग में मत करो यार, वो पैसा आप अपने अकाउंट में इन्वेस्ट करो, वो बेटर रहेगा। ठीक है यार, उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। लाइक कमेंट एंड शेयर आपने कर दिया होगा, और अगर नहीं भी किया है तो यार ट्रिक यूज़ करो, ये स्ट्रैटेजी यूज़ करो। परमानेंट तो नहीं है, जब तक काम कर रही है तब तक यूज़ करो, उसके बाद आपके लिए और अच्छी ट्रिक मैं लेके आ जाऊँगा, यानी और अच्छी स्ट्रैटेजी मैं लेके आ जाऊँगा। Stay tune with our channel. चलिए गाइज, अब मुलाकात करते हैं नेक्स्ट वीडियो में और धमाकेदार कॉन्टेंट के साथ। Thank you so much for watching this video till the end.